दोस्तों, हम स्पोर्ट्स अक्सर टीवी या मोबाइल पर देखते रहते हैं। आप में से कई ऐसे होंगे जिन्हें स्पोर्ट्स में काफी दिलचस्पी होगी। मैदान में खिलाड़ियों का करतब देखकर मजा आ जाता है। आपकी फेवरेट टीम जब कमाल कर देती है तो आप भी उछल जाते हैं। स्पोर्ट्स अक्सर हमारा दिल अपनी ओर खींच ही लेता है। आज हम आपको कुछ खिलाड़ियों के ऐसे कमाल दिखाने जा रहे हैं कि आप तारीफ किए बिना नहीं जाएंगे। नंबर वन, अमेरिका की कैरी स्ट्रोक एक आर्टिस्टिक जिम्नास्टिक हैं। उन्नीस सौ छियानवे के ओलंपिक में इसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। गेम में वॉल्ट लीप करते हुए कैरी का एक पांव टूट गया था, फिर भी अपने टूटे हुए पैर से कैरी ने इतनी जोर से छलांग लगाई कि ओलंपिक गोल्ड मेडल इसके कदमों तले आ गया। कैरी ने उस दिन अमेरिका को जिताने के लिए अपने टूटे हुए पैर से गेम को कंप्लीट किया और पूरी दुनिया में एक मिसाल खड़ी कर दी। नंबर टू, हमारे पास हाथ नहीं होंगे तो हम क्या हैं, क्या कर सकते हैं। मगर इस व्यक्ति को देखने के बाद शायद आप अपने शब्दों को बदल लें, क्योंकि ये है मैट स्ट्यूजमैन। इनके दोनों हाथ नहीं हैं। इनको आर्चरी खेलने का बहुत शौक था। दोनों हाथ ना होते हुए भी इन्होंने दुनिया का सबसे लंबा कंपाउंड बो का शॉट मारा है। इतना ही नहीं, इनके इस टैलेंट को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बुक में भी शामिल किया गया है। अगर मोटिवेशन लेना है तो कोई इनसे ले। Number three, street bike race में अक्सर लड़के खूब धूम मचाते हैं, मगर आज आपके सामने है एक लड़की। ये एक लेडी स्ट्रीट बाइकर है जिसने अपने करतब से सबको हैरत में डाल दिया। जरा देखिए, एक चक्के पर कितनी स्पीड में आराम से बाइक चला रही है। ये video world's largest annual stunt street ride event में लिया गया था। जो कहते हैं कि बाइक स्टंट केवल लड़के ही कर सकते हैं, उनके लिए ये वीडियो एक करारा जवाब है। नंबर फोर, हवा में उड़ने का शौक किसे नहीं है। अपने शौक को पूरा करने के लिए हम अक्सर पैराशूट तो कभी एक्रोबेटिक प्लेन को उड़ाने की सोचते हैं, मगर आप इस बाइक को देखिए, ये हवा में प्लेन नहीं बल्कि अपनी बाइक को ही उड़ा लेता है। इसमें खतरा तो है, मगर इसने सब कुछ इतने अच्छे से काबू कर लिया है कि देखने में ये एक कमाल का खेल लगता है। नंबर फाइव, इब्राहिम हमादतो, इजिप्ट का टेनिस प्लेयर। ये देखिए कितनी सफाई से टेनिस खेल रहा है, जबकि इनके पास हाथ नहीं है। अपने मुंह और पैर केबल से ये महाशय न जाने टेनिस के कितने गेम्स को जीत चुके हैं। रियो के पैरालंपिक गेम में इन्होंने पहली बार डेब्यू किया था और तभी से दुनिया भर में उनकी प्रशंसा होने लगी। दरअसल जब ये दस साल के थे तब एक ट्रेन एक्सीडेंट में इन्होंने अपने दोनों हाथ खो दिए थे, मगर फिर भी टेनिस खेलने की इच्छा ने इनकी डिसेबिलिटीज को कभी रुकावट बनने नहीं दिया। नंबर सिक्स, सॉकर फुटबॉल के गेम में गोलकीपर स्कोर हाथ से बॉल को रोकने की इजाजत तो होती है, मगर यहाँ स्क्रैप में आप जिस गोलकीपर को देख रहे हैं वो अपने हाथ का इस्तेमाल किए बिना सारे सॉकर्स को गोल होने से रोक लेता है। देखिए कैसे अपनी बॉडी को तीन सौ साठ डिग्री पर घुमाकर सारे बॉल्स को अंदर जाने से रोक लिया।
नंबर सेवन, अब जरा यू एस के इन दो डाइवर्स को देखिए। ये दोनों स्विमिंग कंपटीशन में कई बार विजेता रह चुकी हैं, मगर आप डाइव करते वक्त इनके तरीकों को देखिए, कितनी खूबसूरती के साथ ये दोनों एक साथ कूद रही हैं। स्पोर्ट्स हिस्ट्री में ऐसे मूवमेंट्स बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। नंबर एट, रनिंग रेस को देखते समय हम अक्सर जोश में आ जाते हैं जब रनर्स विनिंग लाइन के करीब पहुंचते हैं और कंपटीशन सबसे टफ होता है, तब तो सब कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिर कौन उस लाइन को पहले टच करेगा। ऐसे में जब देखने वाले जोश से भर जाते हैं तो सोचिए कि दौड़ने वालों को लाइन टच करने की कितनी जल्दी होती होगी। इसका एग्जाम्पल आपको दो हज़ार उन्नीस के second track and field championship में चार सौ मीटर हर्डल्स रेस में खूब अच्छे से देखने को मिलता है, जहां एक रेसर लाइन को टच करने के लिए दूर से ही छलांग लगा देता है, भले ही लैंडिंग अपने सिर के बल पर ही क्यों ना करनी पड़े, और आखिरकार जीत ही जाता है। ये रेस पूरे स्पोर्ट्स हिस्ट्री के लिए यादगार मोमेंट बन गया है। नंबर नाइन, वासु सोजीतरा, एक इंडियन स्कीयर। इनके बारे में जानने के बाद आपके मन में मानो हिम्मत आ जाएगी। दोस्तों, इनके पास एक ही पैर है और ये अपने एक ही पैर से ही बर्फीले पहाड़ों पर स्कीइंग करते हैं। उन्होंने अपने दम पर अकेले कई डॉक्यूमेंट्रीज भी बनाई हैं। जरा सोचिए, हमारे दो पांव होने के बावजूद हम ऊंचाई पर चढ़ने से आलस करते हैं, और जब किसी के पास एक पांव है फिर भी अपने जज्बे के साथ वो क्या कुछ कर सकता है। सच में देखकर सलामी ठोकने का जी करता है। नंबर टेन, अब जापान के इस खिलाड़ी को देखिए। ये एक टेनिस प्लेयर है। टेनिस में बॉल टेनिस टेबल के ऊपर ही फेंकी जाती है, मगर यहाँ बॉल को गिरने से बचाने के लिए इसने टेबल के नीचे से भी बॉल को फेंक दिया और ऐसे में उसे पॉइंट भी मिल जाता है। इसे देखकर सामने वाला प्लेयर हैरत में पड़ जाता है। स्पोर्ट्स की दुनिया में ये पल खूब चर्चा में रहा। स्पोर्ट्स इतिहास में ये कुछ पल हैं जो हमेशा याद किए जाते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करें और कमेंट सेक्शन में हमें बताइए कि क्या आपने कभी किसी यादगार स्पोर्ट्स मोमेंट को अपनी आंखों से देखा है।